Development length, इस टर्म से हम सभी काफ़ी अच्छी तरह से फैमिलियर हैं, फिर भी हम में से ज़्यादातर लोग इस टर्म को प्रॉपर तरीके से नहीं समझते हैं। तो आज हम इसी टर्म को समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले मैं आपको इसका डेफिनेशन बताऊंगा, इसके बाद एक एग्जांपल से समझाने की कोशिश करूंगा। तो सबसे पहले हम इसका डेफिनेशन देखते हैं। Development length वो minimum length of the steel है जो पहले सेक्शन से दूसरे सेक्शन में एम्बेडेड होना ज़रूरी है, ताकि पहला सेक्शन सेफली लोड दूसरे सेक्शन में ट्रांसफ़र कर दे। इसको आप एक एग्जांपल से समझिए। हम सभी को पता है कि बीम अपना लोड कॉलम में ट्रांसफ़र करता है, तो बीम में यूज़ होने वाले लॉन्गिट्यूडनल स्टील को कॉलम में एंकरेज करना ज़रूरी होता है ताकि बीम अपना लोड कॉलम में ट्रांसफ़र करे। अगर हम बीम का लॉन्गिट्यूडनल स्टील कॉलम के अंदर इंकरेज नहीं करेंगे तो क्या बीम अपना लोड कॉलम में ट्रांसफ़र कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। तो वो मिनिमम लेंथ जो बीम कॉलम, बीम का जो स्टील है कॉलम के अंदर जाएगा, उसी मिनिमम लेंथ को हम लोग Development length कहते हैं। ठीक है, यहाँ पर हमने कॉलम और बीम का एग्जाम्पल दिया। अब इसका दूसरा एग्जाम्पल देखिए। हम सभी को पता है स्लैब अपना लोड कहाँ ट्रांसफ़र करता है? बीम में ट्रांसफ़र करता है। तो स्लैब का कुछ स्टील बीम के अंदर जाना ज़रूरी है ताकि स्लैब अपना लोड बीम के अंदर ट्रांसफ़र करे। तो स्लैब का वो minimum length of the steel जो बीम के अंदर जाएगा स्लैब का टोटल लोड ट्रांसफ़र करने के लिए, उसी मिनिमम लेंथ को हम लोग यहाँ पर क्या कहेंगे? Development length कहेंगे। इसी तरह से कॉलम अपना लोड फाउंडेशन में ट्रांसफ़र करता है, तो कॉलम का कुछ length of the steel foundation में जाना ज़रूरी है ताकि कॉलम अपना लोड फाउंडेशन में ट्रांसफ़र कर दे। तो वहाँ पर उस केस में भी हम उस मिनिमम लेंथ को क्या कहेंगे? Development length कहेंगे। तो उम्मीद है कि आप लोगों को Development length का फंडा क्लियर हो गया होगा। चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।